नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं mangal rashi pariwartan प्रभाव को लेकर। 16 august 2020 भूमिपुत्र अपनी वर्तमान जल तत्वीय राशि meen rashi, जो देवगुरु बृहस्पति की साधारण राशि है, को छोड़कर अपनी मूल त्रिकोण राशि mesh rashi में प्रवेश करने जा रहे हैं। मेष से लेकर meen rashi पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है, क्या लाभ और क्या हानि, इस विषय पर हमारी बृहद चर्चा जारी है। कल हमारी चर्चा मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह और कन्या, इन छह राशि के जातकों के लिए मंगल के इस गोचर प्रभाव को लेकर के पूर्ण हो चुका है। आज हम चर्चा करेंगे बाकी की छह राशियां tula, vrisgchik, धनु, मकर, कुंभ और मीन। मंगल, निसंदेह मंगल का जो गोचर है वो बहुत लंबे समय के लिए नहीं होता। अमूमन मंगल एक राशि में 45 दिन का समय व्यतीत करते हैं। हां, इस बार बात थोड़ी अलग है क्योंकि मार्गी और इनके वक्री काल को मिलाकर एक लंबा समय व्यतीत करेंगे मेष और मेष से फिर मीन, मीन से फिर मेष। 22 फरवरी 2021 में अब मंगल का राशि परिवर्तन होगा वृषभ राशि के लिए। बीच में इनका वक्रत्व काल आएगा और उसका क्या प्रभाव होगा उस पर आगे चर्चा होगी। कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, और अगर आप पराक्रमी हैं, कर्म में विश्वास करते हैं और आपको इस बात का भरोसा है कि आपको आपके जीवन काल में जो चाहिए, आप जो लेना चाहते हैं, जो पाना चाहते हैं, उसके पीछे सिर्फ एक ही चीज कार्य कर रहा है और वह है कर्म, आपका पराक्रम, तो आपको मंगल के इस गोचर का प्रभाव अवश्य जान लेना चाहिए। प्रिय दर्शकों, यह गोचर मैं आपके जन्म कुंडली में जिस राशि में चंद्रमा है, पहले तो आप ये जानते हैं वही आपकी चंद्र राशि है, जन्म राशि है, उसी जन्म राशि के आधार पर इस गोचर को बता रहा हूं। अगर आपके पास आपकी कुंडली नहीं है, आप नहीं जानते कि आपकी जन्म राशि क्या है, तब फिर अगर आप जानते हैं तब तो आप जन्म राशि से ही देखिए, और अगर नहीं जानते तब फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर, जिस नाम से आप समाज में जाने जाते हैं, उस प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं।
पराक्रम के कारक है मंगल। वाद विवाद, लड़ाई झगड़ा, छोटे भाई बहन के कारक है मंगल। और मुख्यतः पराक्रम, हमेशा जो बात करता हूं पराक्रम के कारक है मंगल, और पराक्रम के कारक हैं, फलस्वरूप इनका प्रभाव तो जानना ही होगा। चलिए चर्चा प्रारंभ करते हैं आज की पहली राशि और राशियों के क्रम में सातवीं राशि tula राशि के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है। अब देखा जाए तो मंगल आपके लिए सर्वाधिक कारक ग्रह है, ऐसा नहीं कहा जा सकता। एक और बात यहीं पर मैं आपको बताता चलूं कि असल में सूर्य के गोचर के बारे में हमने चर्चा की, अब मंगल की चर्चा कर रहे हैं, बुध की चर्चा भी होनी है। असल में बुध की जब चर्चा होगी तो वही सही निर्णायक भूमिका में होंगे। वैसे तो जिनके लिए सूर्य बढ़िया हुए, अब मंगल को ले लीजिए, जैसे सूर्य आपके लिए बेहद खास हो रहे हैं लाभ भाव में बैठ करके, तो मंगल भी कहीं ना कहीं सप्तम भाव में जाकर के आपके लिए फायदेमंद होंगे। तो जिन राशियों के लिए सूर्य बढ़िया हो रहे हैं, मंगल बढ़िया हो रहे हैं, असली निर्णय कराने का काम बुध करेंगे कि बुध का जब गोचर होगा वो किस तरह का प्रभाव जीवन काल पर लेकर के आ रहे हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं tula राशि के जातकों के लिए। देखा जाए तो मंगल सप्तम भाव में, आपकी राशि से सप्तम भाव में गोचर करेंगे और रुचक राजयोग का निर्माण ये आपके लिए कर देंगे। सप्तम भाव आपके दाम्पत्य का भाव है, पार्टनरशिप का भाव है, बढ़िया है यह गोचर आपके लिए। वैवाहिक जीवन को लेकर के बढ़िया है यह गोचर। विवाह अभी तक नहीं हुआ तो विवाह होगा। वैवाहिक जीवन में सकारात्मक परिवर्तन आएंगे, यानी मतभेद था, जीवन साथी से किसी प्रकार का अनबन परेशानी थी वो दूर हो जाएगी। तो वहीं व्यापारी हैं तो नए कारोबार की शुरुआत होने वाली है। मिला जुला करके यह समय पूरी तरह से आपके लिए अनुकूल होगा। क्यों? सीधी सी बात है, लाभ भाव में सूर्य लाभ की अनुकूलता आपके लिए लाएंगे और बाकी यहां पर बैठे मंगल स्वगृह में बैठकर जहां रुचक राजयोग का फल देंगे, वहीं इनकी दृष्टि पड़ेगी कर्म भाव पर, वहीं इनकी दृष्टि पड़ेगी आपके व्यक्तित्व पर, और वहीं इनकी दृष्टि पड़ेगी धन भाव पर। अभी भी अगर आपके मन में संशय है कि ये किस हिसाब से मैं देख रहा हूं, तो अब तो बहुत ज्यादा हो जाएगा कि आप समझ ही क्यों नहीं पाते कि चंद्र कुंडली भी ऐसी ही होती है जैसी जन्म कुंडली होती है। तो जैसे जन्म कुंडली देखी जाती है वैसे ही चंद्र कुंडली, तो चंद्र कुंडली में भी ग्रह की दृष्टि होगी। तो चंद्रमा की दृष्टि, मंगल की दृष्टि पड़ेगी पहले तो दसम भाव पर। कार्यक्षेत्र में जबरदस्त सफलता, नौकरी पेशा लोगों के लिए बहुत बढ़िया, सरकारी नौकरी में और जबरदस्त। अगर चाहते हैं नौकरी में कुछ प्रमोशन इत्यादि हो, धनागमन के कुछ नए रास्ते बने बनेंगे। नौकरी चली गई है और प्रयत्न आप कर रहे थे, जबरदस्त। नौकरी चली गई है और प्रयत्न कर रहे थे कि व्यापार में सफलता मिल जाए, मिलेगी।
किसी भी प्रकार के विवाद से दूर रहना होगा। क्यों? क्योंकि मंगल की दृष्टि पड़ेगी लग्न पर। क्या होगा? धैर्य में कमी आ जाएगी। व्यक्तित्व आपका वैसा नहीं है। आपका जो मूल व्यक्तित्व है वह है सामंजस्य वृत्ति प्रधान। आपका जो मूल व्यक्तित्व है सबको हंसकर अपना बना लेना, लेकिन यहां पर धैर्य में कमी का आना, क्रोध बहुत ज्यादा होना, चिड़चिड़ा स्वभाव हो जाना, ऐसी स्थिति उत्पन्न होगी। संभाल कर चलिए, इसको संभाल लिया फिर कोई दिक्कत नहीं। और फिर मंगल की जो दृष्टि पड़ेगी धन भाव पर, सो धन संचयन कराने वाले होंगे। धन आगमन की स्थिति बने, धन संचयन काम होगा तो धन आएगा और धन आएगा तो धन संचय होगा। जीवन साथी को लेकर के अगर किसी बात पर मतभेद था, कोई गलतफहमी थी, कोई परेशानी थी, सब दूर करके और केवल और केवल अच्छा बनाने का काम करिए। वहीं अगर आप जमीन से रिलेटेड काम करते हैं, जमीन की खरीद फरोख्त इत्यादि से काम करते हैं, संबंधित काम, तो लॉकडाउन ने आपको काफी हद तक नुकसान पहुंचाया होगा। अब वो सारे काम आपके बनेंगे। कमीशन से रिलेटेड जितने काम होते हैं और आप इनमें से किसी भी क्षेत्र में आते हैं, निसंदेह लॉकडाउन ने आपको नुकसान पहुंचाया होगा, उनकी भरपाई होने जा रही। क्यों? क्योंकि सूर्य अति विशिष्ट कारक होकर के लाभ भाव में होंगे और मंगल सप्तम में बैठकर रुचक राजयोग का निर्माण करेंगे। गुरु पराक्रम में हैं और वो अपना प्रभाव दे रहे हैं, यानी चहुं ओर नौकरी पेशा है तो नौकरी पेशा वाले लोग, कार्यस्थल पर आपको सहयोग मिलेगा, सहकर्मियों से सहयोग मिलेगा, जो उच्चाधिकारी हैं उनसे सहयोग मिलेगा। और व्यापारियों के लिए कहना ही नहीं, व्यापार के सभी दिशाओं से चहुं ओर से लाभ की स्थिति बनती दिखाई पड़ रही है। और विद्यार्थियों की बात करूं, बहुत बढ़िया है, यानी एक भी क्षेत्र नहीं जहां पर परेशानी दिखाई पड़े। सेहत का जरा ख्याल रखिएगा, बाकी वैसे कोई परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है। चारों तरफ से tula राशि के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर मंगल ही मंगल मंगल लेकर के आ रहा है। वाणी पर सावधान नियंत्रण रखिएगा और बोलते समय सावधानी रखिएगा तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। क्या करना चाहिए आपको? हनुमान जी की आराधना करते रहिएगा, क्योंकि शनि की ढैया आपको चल रही है, तो ढैया के कारण मानसिक अशांति होती है और विशेषकर चंद्रमा अगर शनि से दृष्ट हो तो आप हनुमान जी की आराधना जितना अधिक से अधिक हो सके करते रहिएगा। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करते रहिएगा, आपको कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं। यह गोचर आपके लिए बेहद खास है। vrisgchik rashi, 16 august 2020 भूमिपुत्र अपनी राशि बदलने जा रहे हैं। मीन से अपनी स्वराशि मूल त्रिकोण राशि mesh rashi की ओर अब ये गोचर करेंगे। आपके लिए मंगल का यह गोचर क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है, सूर्य से पहले समझ लीजिए। सूर्य आपके दशम से संबंधित होकर के चल रहे हैं, जो कि आपके लिए फायदेमंद स्थिति है। अब बारी आती है मंगल की। अब मंगल देखिए षष्ठम में गोचर करेंगे, आपके राशि के राशिपति हैं, vrisgchik rashi के ये स्वामी हैं, इनकी मूल साधारण राशि है ये। अब एक ज्योतिषीय रूल कहता है कि जब भी कोई ग्रह अपनी दूसरी राशि में होगा तो जो उसकी दूसरी राशि यानी अपनी पहली राशि में ना होकर के दूसरी राशि में हो, यानी लग्न है में vrisgchik rashi है और ये दूसरी राशि में बैठे हैं, तो इसके बल को बली कर देंगे, अर्थात आपके व्यक्तित्व को उभार देंगे, व्यक्तित्व को, कद को और मजबूत कर देंगे। निसंदेह इस गोचर काल के दौरान आपके शत्रु आप पर हावी होने की कोशिश करेंगे, हावी नहीं होंगे, कोशिश करेंगे, परंतु वो कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे। क्यों? क्योंकि मंगल षष्ठम में कारक हो जाते हैं। तो रोग, रिपु और ऋण, इससे परेशान होना पड़ेगा आपको। क्यों होना पड़ेगा? क्योंकि जब समस्याएं आएंगी तो ठीक है कि आप उस पर जीत हासिल कर लेंगे, लेकिन समस्याओं से लड़ के ही तो जीत हासिल किया जा सकता है। सो समस्याएं आएंगी, सावधान रहना होगा, वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। बहुत ज्यादा फिजूल का दिखावा, क्योंकि सूर्य दशमस्थ हैं, तो अगर आपका काम सरकार से जुड़ा हुआ है, शासन प्रशासन से जुड़ा हुआ है, और आप ऐसे व्यक्ति हैं कि दूसरे के भी काम, सरकारी काम कैसा भी काम करवा देते हैं, जरा हाथ रोक के, नहीं तो फंस जाएंगे। कोई गैर कानूनी काम करते फंसना भी संभव है, सो सावधान हो जाइएगा। हो सकता है आपका कोई शत्रु धीरे से शिकायत कर दे, बहुत सतर्क रहना होगा। सतर्क होकर के काम करेंगे तब बचे रहेंगे। वैसे क्या जाता है, कुछ दिन सतर्क होकर के सावधानी के साथ वक्त को काटिए, अपने आप को शांति दीजिए, रचनात्मक कार्यों में अपने आप को लगाइए, समय परिवार के साथ, बच्चों के साथ व्यतीत करिए, इससे आपको शांति मिलेगी और शांति से फिर सफलता। इस गोचर काल को अगर आप शांति से कटने देते हैं, कोई गलत कार्य नहीं करते, तो आपको कोई दिक्कत नहीं। तो वहीं कोई कोर्ट कचहरी का चक्कर लग रहा था आपका, तो वहां पर भी आपकी विजय होगी। मंगल की दृष्टि पड़ेगी बारहवें भाव पर, मंगल की दृष्टि पड़ेगी भाग्य भाव पर, और मंगल की दृष्टि पड़ेगी व्यक्तित्व पर। किन किन चीजों से आप सावधान रहें तो आप सूर्य का बहुत अच्छा फल उठा लेंगे। किन किन चीजों का? पहला, वाणी पर आपको बहुत नियंत्रण रखना होगा, जो भी बोलिए सोच समझ करके बोलिए। एक। दूसरा, क्रोध करने से बचना है। तीसरा, किसी को नीचा दिखाने से बचना है। चौथा, धैर्य की कमी नहीं होनी चाहिए, जो कि आपका मूल स्वभाव है। आपको धैर्य में कमी नहीं लानी, धैर्य बना करके सामंजस्य के साथ सभी काम करने हैं ताकि कोई दिक्कत आपके जीवन काल में ना आए। विरोधी निसंदेह आपको परास्त करने के लिए आएंगे, षड्यंत्र करेंगे, लेकिन जाता क्या है कि वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। सो क्यों ना आप थोड़ा शांति बना करके रखें। जैसे ही पता चला कि फलाना आपका नुकसान करने वाले थे, आपके खिलाफ षड्यंत्र रच रहे थे, उन्होंने रचा या नहीं रचा, आप उनसे लड़ने और भिड़ने, मरने मारने को उतारू हो गए, आप मुश्किल में पड़ेंगे। मैं एक और बात कहना चाहता हूं, पारिवारिक जीवन को महत्व दीजिए, माता पिता को महत्व दीजिए, उनसे सलाह लेकर के कार्य करिए, उनसे बातचीत करिए, उनको समय दीजिए।
धर्म कर्म में आपका व्यय हो, अच्छे कार्यों में व्यय हो, माता पिता के ऊपर आपका व्यय हो। आपके जो पैसे खर्च होंगे वो पैसे दवा में ना हो, कोर्ट कचहरी में ना हो, किसी गलत कार्य में ना हो, कहां हो फिर खर्च? माता पिता के सुखों पर हो, उनको अच्छा कोई धार्मिक कर्म करा रहे हैं, खुद भी आप अच्छे धर्म धार्मिक कार्य कर रहे हैं, किसी की मदद कर, इन पर व्यय हो। फिर देखिए ये सूर्य नाम करा देगा आपका। और कटुवाणी नहीं बोलना, क्रोध नहीं करना है, शत्रुओं से घबराइएगा मत, वो कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे। अब आ जाइए वो लोग जो लोग ऋण से परेशान हैं और vrisgchik rashi के हैं, क्या होगा? मंगल ऋण के कारक हैं और षष्ठम में जब ये गोचर कर रहे हैं तो ऋण से मुक्ति दिलाने के लिए, यानी ऋण से उऋण होने के लिए अगर आप प्रयत्न करें इस गोचर काल के दौरान तो आपको बेहद फायदा मिलेगा और ऋण से मुक्ति का आप साधन अवश्य बना लेंगे, क्योंकि दसमस्त सूर्य काम कराएंगे। मैंने बस इतना ही कहा है, गैर कानूनी काम करने से बचिए, बाकी अपने काम करिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो रोग रिपु और ऋण से अपने आप को सुरक्षित आपने रख लिया तो यह गोचर आपके लिए बढ़िया बन जाएगा। कुछ उपाय करिए, हनुमान जी की आराधना आपको करते रहनी होगी और मंगल के बीज मंत्र का जप आपको करना होगा, इससे आपकी सुरक्षा तय हो जाएगी। बाकी मंगल षष्ठम में भी आपको कोई नुकसान नहीं करेंगे। आनंद लीजिए इस गोचर का। धनुराशि 16 august 2020, भूमिपुत्र का यह गोचर mesh rashi में आपके लिए पंचम भाव में होने जा रहा है। अब विचार कीजिए, सूर्य भाग्य भाव में, लग्न में देवगुरु, निसंदेह केतु के साथ, परंतु लग्न में देवगुरु, पंचम में, नवम में सूर्य और पंचम में मंगल, स्वगृही। जबरदस्त स्थिति है आपके लिए। यानी लग्नेश लग्न में, पंचमेश पंचम में, नवमेश नवम में, नवमेश नवम में और धनेश धन भाव में। मिला जुला करके साढ़े साती की आखिरी ढैया आप देख रहे हैं। सीधी सी बात है, मंगल का यह गोचर, अगर मैं ये कहता हूं कि आपके जीवन काल में चहुं ओर से मंगल ही मंगल होने जा रहा है तो यह अतिशयोक्ति नहीं होगी। लव लाइफ के लिए बहुत बढ़िया है ये। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, प्रेम संबंध को दाम्पत्य में तब्दील करना चाहते हैं कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन भी सुखद, विद्यार्थियों के लिए जबरदस्त सफलता का दिन, शिक्षा के क्षेत्र में जबरदस्त सफलता, चहुं ओर से रास्ता मिल रहा है। गर्भवती महिलाओं को सावधान करने की बात होती है तो मैं कह देता हूं, अभी किसी ने पूछा था कि मेरा आखिरी महीना है, मुझे भी चिंता नहीं, नहीं, विशेषकर उन लोगों को जो प्रारंभिक दौर में हैं, जो प्रारंभिक दौर में उन्हें विशेष सतर्क रहना चाहिए, बाकी कोई परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। मंगल और सूर्य में भेद यह है कि मंगल प्रारंभिक गर्भ को, यानी पहला जो गर्भ होता है उसको विशेष रूप से खराब करते हैं, विशेषकर पहली बार जिनका गर्भ है उनके लिए ज्यादा नुकसान करने की संभावना बना देते हैं। और सूर्य में क्या है कि वो गर्भ को हर हाल में खराब करने का ही काम कर देते हैं, जला देते हैं, क्योंकि वो जलाते नहीं, तेज उनका बहुत ज्यादा है।
सिर्फ अपने बच्चे का, अगर घर में छोटे बच्चे हैं उन पर जरा ध्यान दीजिएगा, उनकी शिक्षा का विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए जबरदस्त है दिन। अगर आप किसी भी तरह से कमीशन से संबंधित काम करते हैं, जबरदस्त सफलता। विद्यार्थी हैं, जबरदस्त सफलता। विद्यार्थियों को चहुओर से सफलता मिलती दिखाई पड़ रही है। अब जरा इस गोचर को समझिए। मंगल का पंचम भाव में संचरण करना, अष्टम पर दृष्टि होगी, लाभ पर दृष्टि होगी और व्यय पर दृष्टि होगी। अष्टम पर दृष्टि होगी तो वो विद्यार्थी जो रिसर्च के फील्ड में हैं उनको बेहतर सफलता मिलेगी। वो लोग जो तंत्र मंत्र ज्योतिष इन क्षेत्रों पर रिसर्च कर रहे हैं उनके लिए और जबरदस्त स्थिति बन जाएगी। जो लोग केवल रिसर्च ही नहीं कर रहे हैं, जैसे उम्र के उस पड़ाव पर हैं जहां कई बार जब आप प्रायः मुझसे भी ये लोग पूछते हैं कि मैं बुजुर्गावस्था में हूं, मैंने अपने जीवन में धन बहुत देखा, सुख बहुत देखा, क्या मुझे अब सदगति मिलेगी? सदगति शब्द ठीक होगा, मोक्ष शब्द से ज्यादा अच्छा है सदगति। सदगति प्राप्त होगी तो उनके लिए ये एक नया रास्ता ले आएंगे, क्योंकि मंगल यहां बैठकर अष्टम को और साथ ही साथ बारहवें खुद उन्हीं का घर है को देखेंगे। अब पंचम भाव में बैठकर धर्म से धर्म, नौवें से नौवां, जबरदस्त स्थिति। यहां से ज्ञान का सुख और मृत्यु और मृत्यु का ज्ञान, तो आपके लिए भी बहुत बढ़िया समय है। क्रोध पर नियंत्रण रखिएगा, जल्दबाजी में कोई कार्य करने की गलती नहीं करनी है, नहीं तो आपको नुकसान हो जाएगा। और जो लोग शेयर मार्केट इत्यादि में निवेश करते हैं वो निवेश तो करें, परंतु सावधान होकर के करें। विशेषकर आकस्मिक धन लाभ की संभावना जरूर दिखाई पड़ रही है। मैं ये नहीं कहूंगा कि नहीं आकस्मिक धन लाभ नहीं होगा, परंतु सावधान होकर के आगे बढ़िए तो लाभ विशेष रूप से होगा। तो मिला जुला करके देखा जाए तो धनु राशि के जातकों के लिए ज्यादा कुछ कहना नहीं है। मंगल का यह गोचर सभी प्रकार से बढ़िया हो रहा है। व्यय पर अपने नियंत्रण रखिएगा और केवल सही जगह पर आपका व्यय हो तो अच्छा है। इस गोचर काल के दौरान अगर आपका पैसा विदेश इत्यादि में फंसा हुआ है तो वहां से धन आने की संभावना बनेगी। यानी विदेश में अगर आपका पैसा फंसा हुआ था, डूबा हुआ था या रुक गया था, फंस गया था, तो वहां से धन आगमन की संभावना बनती हुई दिखाई पड़ रही है। धनु राशि को ज्यादा कुछ सोचना नहीं है, चहुं ओर जहां तक आपकी दृष्टि जा रही हो आप आनंद करिए। यह गोचर आपके लिए सभी प्रकार से बढ़िया है। हनुमान जी की आराधना करते रहिएगा, भुवन भास्कर की आराधना करते रहिएगा। और बढ़िया लाभ लेना चाहते हैं तो मंगल के बीज मंत्र का भी जप करते रहिए तो आपको और फायदा मिलेगा। तो धनु राशि के जातकों को विशेष रूप से किसी चिंता की आवश्यकता नहीं, इस गोचर का केवल और केवल आनंद उठाइए। makar rashi 16 august 2020, मंगल वर्तमान समय में देखा जाए तो आपके पराक्रम भाव में गोचर कर रहे हैं और पराक्रम से ये परिवर्तित होकर के स्वराशि mesh rashi में, अपनी मूल त्रिकोण राशि में आपके चतुर्थ भाव में गोचर करना प्रारंभ करेंगे।
सीधी सी बात है, आप इसको समझ गए, ये रुचक राजयोग हुआ। अब गौर करिए कि सूर्य के गोचर को मैंने क्या बताया था आपके लिए, तो आपको याद होगा सूर्य के गोचर को मैंने बहुत अच्छा नहीं कहा था। अब सवाल उठता है कि मंगल अच्छा फल देंगे या खराब। इसमें कहीं कोई संशय नहीं कि मंगल रुचक राजयोग बना रहे हैं तो रुचक राजयोग कभी खराब फल नहीं दे सकता, यह संशय नहीं है इसमें। परंतु मंगल में उग्रता होती है, मंगल में क्रोध होता है, मंगल में धैर्य की कमी होती है। चतुर्थ भाव आपका स्वगृह है, फलस्वरूप मंगल के इस गोचर में अगर परेशानी होती है तो उसके पीछे अगर कोई जिम्मेवार है, कोई कारण है, तो वह है आप। कैसे? धैर्य की कमी के कारण, जल्दबाजी के कारण, माता-पिता के अपमान और जीवन साथी का भी अपमान करके आप अपने इस गोचर को खराब कर सकते हैं। सूर्य पहले ही अष्टम में है, पिता के साथ संबंध खराब आप करेंगे, यहां भी कर लेंगे। अब उदाहरण से सोचिए कि आपने कहा नहीं मैं ऐसा नहीं करता, मैं पिता के साथ भी संबंध ठीक रखता हूं, जीवन साथी के साथ भी और घर का माहौल भी, तो क्या तब भी यह गोचर खराब होगा? शनि की साढ़े साती जो कि आपके राशिपति हैं, मध्य ढैया आपको चल रही है, साढ़े साती की मध्य ढैया। अब मंगल का यह गोचर रुचक राजयोग लेकर के आ रहा है, जो कि कह रहा है कि भूमि भवन, विशेष करके भूमि भवन से संबंधित जितने भी मसले और मामले थे वहां आपकी जय होने वाली है, वहां आपको सफलता मिलने वाली है, कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलने वाली है। नौकरी चली गई थी तो नौकरी प्राप्त हो जाएगी, या व्यापार के क्षेत्र में आप जाना चाहते हैं आप जा सकते हैं, नई नौकरी का प्रयत्न कर रहे थे आपको वो प्राप्त हो जाएगा। फिर दिक्कत कहां? सिर्फ आपके अपने ऊपर नियंत्रण न हो पाने के कारण। धैर्य बना करके रखिएगा, घर का माहौल खराब मत होने दीजिएगा, आपके लिए गोचर खराब नहीं होगा। आइए समझते हैं। मंगल का चतुर्थ भाव में रुचक राजयोग बना, बनाना, रुचक राजयोग बहुत बढ़िया होता है, इस बारे में आप जानते हैं, हर प्रकार के सुखों को देने वाला होता है यह। अब यह मंगल दृष्टि डालेंगे कुंडली के सप्तम भाव पर, दाम्पत्य भाव पर, तो जीवन साथी से मतभेद की संभावना लाएंगे। लेकिन अगर आपने इस चीज को संभाल लिया तो अपने घर में बैठा ग्रह चूंकि बहुत मजबूत है तो उसकी दृष्टि खराब नहीं होगी। फलतः क्या होगा, तो व्यापार आदि के क्षेत्र में आपको रास्ता दिखाएंगे। अगर आप कुछ नया प्रारंभ करना चाहते हैं तो वहां आपको रास्ता ये दिखाएंगे, ये अच्छा हुआ आपके लिए। नौकरी नहीं है, आप प्रयत्न करते हैं, सफलता मिलेगी। मंगल की दृष्टि दसम भाव पर पड़ेगी, कमीशन से रिलेटेड जितने भी काम होते हैं आपको सफलता मिलने वाली है। जमीन जायदाद से संबंधित जितने भी काम हैं उन कार्यों को करके आप सफलता हासिल कर सकते हैं। यानी जहां भी दृष्टि पड़ रही है वहां से आपको फायदा और लाभ मिल रहा है। और फिर मंगल की दृष्टि खुद लाभ भाव पर पड़ेगी, तो जब आपके काम बनेंगे तभी तो आपको लाभ होगा।
शासन और प्रशासन में जुड़कर, घुसकर, और वैसे तो मैं नहीं कहूंगा गैर कानूनी तरीके से आपको काम नहीं करना चाहिए, सही तरीका ही चुनिए। सही तरीके से जो भी आप काम करते हैं उसका काम भी आपका बनने वाला है और लाभ के रास्ते भी आपके लिए खुल जाएंगे। तो मकर राशि के जातकों को यह निर्भर करता है कि आप इस गोचर को कैसे देखते हैं, इस गोचर को कैसे हैंडल करते हैं, अपने आप को कैसे पेश करते हैं इस गोचर काल के दौरान। अगर आपने अपने आप को अच्छे ढंग से पेश किया तो यह गोचर निसंदेह बुरा नहीं कहा जाएगा। तब यह गोचर निसंदेह आपके लिए फायदेमंद बनेगा और आप इस गोचर काल में जहां सूर्य आपको परेशानी दे रहे थे, कष्ट दे रहे थे, अपने आप को आप सुरक्षित कर पाएंगे और इस गोचर का, गोचर काल में भी आप लाभ अर्जित करेंगे। व्यापारियों के लिए बढ़िया है, नौकरी पेशा लोगों के लिए बढ़िया है, जिनकी नौकरी चली गई है उनको नई नौकरी प्राप्त करने के लिए प्रयत्न करने के लिए, प्राप्त करने के लिए प्रयत्न करने के लिए बहुत बढ़िया है समय, सभी प्रकार से बढ़िया है। दाम्पत्य जीवन को संभालिए, जीवन साथी का सम्मान करिए, जीवन साथी का आदर करें, जीवन साथी की बातों को माने, कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं, कोई विशेष उपाय नहीं। हनुमान जी की आराधना आप कर रहे होंगे, भुवन भास्कर की आराधना करिए। और मसूर की दाल, किसी ने पूछा था कितना, जितना आपसे हो सके सवा पाव, 500 ग्राम, आधा की, आधा किलो, 250 ग्राम, कितना मात्रा थोड़ी सी ले लीजिए। वैसे अच्छा शुभ के लिए कहते हैं सवा किलो या सवा पाव, जो आपसे हो जाए ले लीजिएगा और लेकर के लाल रंग के पोटली में बांध करके अपने ऊपर से 7 बार उबार करके जाकर के बहते जल में प्रवाहित कर दीजिए, सुरक्षित हो जाएंगे। बाकी हनुमान जी की आराधना करते रहेंगे तो वैसे भी सुरक्षित ही रहेंगे। कुंभ राशि, 16 अगस्त 2020, मंगल का यह गोचर आपके लिए क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है? देखा जाए तो मंगल वर्तमान समय में आपकी राशि से धन भाव में संचरण कर रहे हैं और अब इनका गोचर आपके पराक्रम में होने जा रहा है, जहां की मंगल कारक हो जाते हैं। साहस के, पराक्रम के ये कारक हैं और पराक्रम भाव में ही इनका गोचर होगा। गौर करिए, सूर्य आपकी राशि से सप्तम भाव में स्वगृही होकर के गोचर कर रहे हैं। दाम्पत्य जीवन को अगर आपने संभाल लिया, जीवन साथी का अगर आपने सम्मान किया, यह गोचर आपके लिए बढ़िया होने जा रहा है। अपने प्रयासों को सही दिशा दीजिए, कोशिश कीजिए, सफलता अवश्य मिलेगी। नौकरी पेशा है तो, व्यापारी है तो, सभी क्षेत्र में आपको सफलता मिलने वाली है। विद्यार्थियों के लिए यह गोचर अत्यंत श्रेष्ठ है। वर्तमान समय में वैसे तो लॉकडाउन के चलते हो सकता है घर में ही रह करके आपको पढ़ना पड़ रहा हो, परंतु बहुत बढ़िया है यह समय। वहीं खेल से संबंधित क्षेत्र में जुड़े हुए हैं, सेना, मिलिट्री, पुलिस इत्यादि से संबंधित क्षेत्र में जुड़े हुए हैं, सफलता, या इससे संबंधित क्षेत्र में जाने का प्रयास कर रहे हैं, सफलता। पारिवारिक जीवन भी बढ़िया होने वाला है, वहां सकारात्मकता आएगी। खुद में अगर परिवर्तन करना चाहते हैं, कोई बुरी लत है, कोई गलत आदत है और उससे छुटकारा पाना चाहते हैं, बहुत बढ़िया। छोटे भाई बहन हैं, उनका सहयोग मिलेगा, बल्कि ये समय ऐसा है कि उनको सपोर्ट करिए, आपके सपोर्ट से वो आगे बढ़ने वाले हैं।
सीधी सी बात है, मंगल पराक्रम में गोचर करेंगे तो आप अपनी सेहत का विशेष रूप से ख्याल रख सकेंगे और अपने आप को फिट करने का काम करेंगे, जो कि लॉकडाउन ने आपको जो अनफिट कर दिया होगा। कुंभ राशि के हैं तो कहीं ना कहीं शरीर फैलने की स्थिति आती है, तो लॉकडाउन ने जो अनफिट किया होगा उसे फिट करने का काम मंगल करेंगे। मंगल की दृष्टि षष्ठम भाव पर होगी। रोग, रिपु और ऋण, इससे छुटकारा, रोग से परेशान है मुक्ति, ऋण से परेशान है मुक्ति, और शत्रु सोचना ही नहीं है। भाग्य भाव पर दृष्टि पड़ेगी, भाग्य का साथ मिलेगा। पिता के साथ संबंधों में अगर मतभेद उत्पन्न हो गया है, पिता के साथ अनबन है, उसे दूर करने का प्रयत्न करिए। पिता का सम्मान करिए, उनसे राय मशवरा लीजिए, फायदा मिलेगा। दसम पर दृष्टि स्वगृह पर, नौकरी पेशा लोगों के लिए जबरदस्त, नौकरी में प्रमोशन की संभावना बनेगी, नौकरी नहीं है तो सफलता मिलेगी, और अगर आप नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं तो काम बनेगा। नौकरी चली गई है तो जी जान लगा दीजिए, अगर आपके पास विकल्प व्यापार आदि का नहीं है तो जी जान लगा दीजिए नई नौकरी पाने के लिए। जहां तक दृष्टि डालिए आपको फायदा मिलने वाला है। और एक और बात मैंने प्रारंभ में कहा था, जीवन साथी का सम्मान करिए, रिश्तों का सम्मान करिए, चाहे वो जीवन साथी हो चाहे वो आपके छोटे भाई बहन हो, सम्मान करिए। रिश्तों को सम्मान देंगे तो आपको बेहद लाभ मिलेगा, बेहद फायदा होगा, और यह गोचर आपके लिए चारों ओर से फायदा ही फायदा देने वाला है। जो लोग सरकारी नौकरी से जुड़े हुए हैं, जो लोग राजनीति से जुड़े हुए हैं और कुंभ राशि के हैं, उनके लिए यह गोचर बेहद खास होने जा रहा है। वहीं अगर आप सरकार से जुड़कर के कुछ कार्य करते हैं या करवाते हैं, आपके सारे काम बनने वाले हैं और देखा जाए तो चारों ओर से आपको लाभ होने जा रहा है। यानी लाभ के दृष्टिकोण से देखें तो यह गोचर आपके लिए बेहद खास है। यानी कुंभ राशि के जातकों को इस गोचर काल का केवल और केवल फायदा मिलने जा रहा है। मेहनत कीजिए, भाग्य आपके साथ है, काम सारे आपके बनने वाले हैं। क्या करना चाहिए? हनुमान जी की आराधना, साढ़े साती की प्रथम ढैया जो चल रही है, सूर्य भगवान को अर्घ्य आप देते होंगे, जीवन साथी का सम्मान, माता पिता का सम्मान, फिर इस गोचर का आनंद लीजिए, छोटे भाई बहनों को भी सम्मान दीजिए, उनको आगे बढ़ाने का प्रयत्न करिए, इस गोचर का भरपूर लाभ, भरपूर लाभ उठाइए। कुंभ राशि के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर फायदेमंद होने जा रहा है। अब बात कर लेते हैं राशियों के क्रम में आखिरी राशि और आज की छठी राशि meen rashi. meen rashi के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है? 16 august 2020 भूमिपुत्र वर्तमान समय में आप ही की राशि पर संचरण कर रहे हैं और अब चले जाएंगे आपके द्वितीय भाव में, जो वाणी का भाव है, धन का भाव है, पैतृक संपत्ति का भाव है, कुटुंब का भाव है, खाने पीने का विचार वहीं से किया जाता है। मंगल द्वितीय भाव में गोचर करने जा रहे हैं। अब सूर्य को पहले याद करिए, क्योंकि इस समय जो गोचर हो रहा है सब साथ हो, हो रहा है और इस गोचर पर आपकी नजर पीछे से होनी चाहिए, यानी सूर्य से होनी चाहिए। सूर्य को लेकर के मैंने कहा था कि सावधानी थोड़ी रखनी होगी। शत्रुहंता योग वैसे तो बना रहे हैं, परंतु सावधानी की आवश्यकता है। अब मंगल में क्या कहना है, वाणी पर नियंत्रण रखना होगा, वाणी में कठोरता नहीं आनी चाहिए। सीधी सी बात है, यह गोचर आर्थिक रूप से आपको मजबूत करने के लिए आ रहा है। गौर करिए, जहां मैंने सूर्य के गोचर में आपको बहुत सावधान किया था, वहां पहला प्लस पॉइंट मंगल के गोचर में कि आपके लिए आर्थिक रूप से आपको मजबूत करने के लिए आ रहा है, आकस्मिक धन लाभ कराने के लिए आ रहा है। मेहनत अगर आप करते हैं, कर्मठ हैं, परिश्रम करते हैं तो सफलता दिलाने वाला आ रहा है। कार्यस्थल पर जो साथ के लोग हैं वो आपके सहयोग में खड़े होंगे, उच्चाधिकारियों का सहयोग मिलेगा और जो आपके अधीनस्थ हैं आप उनका सम्मान करिए, वो आपका सम्मान करेंगे, मिलजुल करके काम होगा। सावधानी बेहद जरूरी है। अब पहले मंगल के इस गोचर काल को आपको समझना होगा। द्वितीय भाव में मंगल स्वगृही गोचर कर रहे हैं, तो स्वगृही गोचर कर रहे हैं सो बहुत बढ़िया कहलाएगा। जैसा मैंने कहा धन की वृद्धि करेंगे, सत्य है। मंगल की दृष्टि ज्ञान पर, मंगल की दृष्टि अष्टम पर और मंगल की दृष्टि भाग्य पर। तो पहले बात हम भाग्य की करेंगे। भाग्य भाव को अत्यंत बलवान कर देंगे। क्या होगा? भाग्य का साथ मिलने लगेगा, क्योंकि मीन के राशियों के लिए यह सर्वाधिक योग कारक हुए। अब भाग्य भाव पर दृष्टि डालेंगे तो एक बात तो तय हुआ कि आपको आपके भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा, इसमें कहीं कोई किंतु परंतु नहीं। अब जब आपको आपके भाग्य का साथ मिलेगा, आपने अपनी वाणी पर नियंत्रण रखा, सबका सम्मान किया, तो माता पिता विशेषकर पिता का भी सहयोग मिलेगा, पिता का भी आपको आशीर्वाद मिल जाएगा। दूसरा, धर्म कर्म में आपकी रुचि होगी, धर्म कर्म से आप जुड़ेंगे, तो जब आप धर्म कर्म से जुड़ेंगे तो इसका मतलब गलत कार्यों से बचेंगे। जब इंसान धर्म कर्म से जुड़ता है तो निसंदेह बुरे कार्यों से बचता है। अब इसका यह मतलब नहीं कि बुरे कार्य करने वाले धर्म कर्म नहीं करते, वो भी करते हैं, फिर भी यहां आपकी सुरक्षा हो जाती है। वाणी पर नियंत्रण रखेंगे, क्योंकि मन सकारात्मक जब रहेगा, धर्म कर्म करेंगे, अच्छे कार्य करेंगे तो मन सकारात्मक होगा। मन सकारात्मक होगा तो किसी के प्रति कटु शब्द आप नहीं बोलेंगे, बोलने से पहले सोचेंगे, वाणी में कड़वाहट नहीं आने देंगे, तो क्या होगा? तो आप खुद ही परेशानियों से बचेंगे। सेहत का आपको ख्याल रखना होगा, मद्यपान मांसाहार से बिल्कुल दूरी बना करके रखनी होगी। जितना हो सके अपने आप को समय दीजिए शांति के साथ, रोज प्राणायाम करिए, भुवन भास्कर को अर्घ्य दीजिए। संतान क्या कर रही है आपकी, आपकी संतति की शिक्षा कैसी हो रही है, इस बात का आपको विशेष रूप से ख्याल रखना है। कहीं ऐसा तो नहीं कि उनकी पढ़ाई बिगड़ रही है, कहीं ऐसा तो नहीं कि वो भटक रहे हैं। कुटुंब के मध्य अगर किसी बात को लेकर के मतभेद है, तनाव है, उसे दूर करने का प्रयत्न करिए, उसे सुधारने का प्रयत्न करिए। ऐसा प्रयत्न करिए कि ऐसा कोई अनबन, कोई लड़ाई झगड़ा, कोई टेंशन हो ही ना। यानी मिला जुला करके अगर आपने इन बातों का अक्षरशः पालन किया तो जहां मैंने आपको सूर्य के गोचर में सावधान किया था, वहां मंगल में आपको अच्छे की बात कहूंगा, आपके लाभ की बात कहूंगा और यही कहूंगा कि आपको फायदा मिलने वाला है। सावधानी में ही सुरक्षा है, वाणी के हाथ में सब कुछ है, यानी बोलेंगे उसी पर सब कुछ टिका हुआ है। खान पान का ध्यान रखेंगे, किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं आएगी। खान पान के मामले में चूकेंगे, निसंदेह परेशानी आएगी।
आशा करता हूं पूरी बात आप समझ गए होंगे। परेशानी से बचना चाहते हैं, सावधानी की शरण में आइए। करना क्या चाहिए आपको? सूर्य को अर्घ्य आप दे रहे होंगे, देते रहिएगा। मंगल के बीज मंत्र का जप करिए, हनुमान जी की भी आराधना करें तो अच्छा रहेगा। वाणी पर कंट्रोल करना है, माता पिता की बातों को मानना है, विशेषकर पिता की राय लेकर के आपको आगे बढ़ना है और प्रयास यही करना है कि घर परिवार कुटुंब में कोई मतभेद, कोई लड़ाई झगड़ा न हो, और हो भी तो आप उसमें शामिल न हो। बस इतना आपने ख्याल रख लिया, बस कोई दिक्कत नहीं। विद्यार्थियों को जरा सावधान रहना होगा, पढ़ाई में कहीं ना कहीं रुकावटें थोड़ी महसूस होंगी, लेकिन अगर आप मन लगाते हैं, पढ़ाई में दिल दिमाग लगाते हैं, बिल्कुल शिक्षा पूरी होगी, उसको कोई दिक्कत नहीं, चिंता मत कीजिएगा। तो प्रिय दर्शकों, ये था tula से लेकर meen rashi पर्यंत इन छह राशि के जातकों के लिए मंगल और राशि परिवर्तन का प्रभाव और बाकी की छह राशियों की चर्चा हमने कल कर ली थी। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।